Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. I hope आप सभी एकदम बढ़िया हैं। तो दोस्तों, सभी लोग SSC MTS exam की तैयारी में जुटे हुए हैं। हम भी आपकी तैयारी में आपका साथ देने के लिए आपके लिए लेकर आए हैं बेहतरीन सीरीज। इस सीरीज में हम आपके साथ हर टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यू है वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। इस सीरीज में हम आपके साथ 1999 से अब तक एसएससी में जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है प्राचीन इतिहास के इतिहास चल रहा है तो उसमें है महाजनपद काल और मगध का उदय। इससे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना न भूलें, ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। साथ ही पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर विजिट कर सकते हैं। वैसे भी आपको क्लास की टाइमिंग तो पता ही है, डेली 9 बजे सभी यहाँ पर आ जाना। और सुबह करंट अफेयर की क्लास लेना भी नहीं भूलें, वो सुबह 6 बजे होती है, ठीक है। तो डेली 9 बजे आपकी ये क्लास डेली चलेगी। टॉपिक वाइज जितने भी है, पहले अब हिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी टॉपिक है पहले हम वो कवर करेंगे, उसके बाद आगे आपको बताना कि किस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको एमसीक्यू चाहिए वो भी हम आपको अवेलेबल करवा देंगे, उसकी क्लास फिर आ जाएगी। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यहाँ से आप सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, ताकि आप जो भी नोटिफिकेशन हो उसके बारे में अपडेट रहें। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, लाइक का बटन दबा दो। हम आपके लिए बस इतने बड़े बड़े सीरीज लेकर आते हैं तो आप इतना तो कर ही सकते हो। एक लाइक का बटन दबा दो जल्दी से। और जो बच्चे हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो वीडियो को। फिर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा क्षेत्र प्राचीन समय में अवंतिका के नाम से जाना जाता था? तो कौन सा? अवध, रुहेलखंड, बुंदेलखंड या मालवा? तो बताइए कौन सा जाना जाता था? जल्दी से कमेंट करो। वेरी गुड, बताइए। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन डी मालवा। आगे बढ़ते हैं। आजीवक एक संप्रदाय था, तो आजीवक का मतलब बताना यहाँ पर क्या होता है। तो आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, बुद्ध के समकालीन, बौद्धों से अलग हुई एक शाखा, चारवाक द्वारा स्थापित संप्रदाय या शंकराचार्य द्वारा स्थापित संप्रदाय। तो आजीवक सुना होगा, मुझे लगता है ये नाम सभी ने, तो बौद्ध धर्म से रिलेटेड है ये। तो क्या जाएगा? बुद्ध के समकालीन। आजीवक क्या होता है? बुद्ध के समकालीन, यानी कि बुद्ध के समय जो उनके संप्रदाय होता था वो। आगे बढ़ते हैं। वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने पिता बिंबिसार की हत्या की? वह कौन सा शासक था? अशोक, अजातशत्रु, कनिष्क या सिमुक? बताइए कौन सा शासक था जिसने अपने ही पिता की हत्या कर दी? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, अजातशत्रु। अजातशत्रु ने सिंहासन के लिए अपने ही पिता बिंबिसार की हत्या कर दी। तो यानी इससे क्या पता चल रहा है, यानी कि बिंबिसार के पुत्र का क्या नाम था? अजातशत्रु। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। अजातशत्रु के पिता का क्या नाम था? तो बिंबिसार। तो क्या कहते हैं, वो कहते हैं ना कि न जैसे को तैसा, जो जैसा करता है वो वैसा ही काटता है, या जैसा बीज बोता है वैसे ही काटता है। तो इसने अपने पिता की हत्या की और तो इसके पुत्र ने इसकी हत्या कर दी सिंहासन के लिए। उदायीन, इसके पुत्र का क्या नाम था? उदायीन। यानी कि अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार की हत्या की और उदायीन ने अपने पिता अजातशत्रु की हत्या की। आ गया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। सिकंदर और पोरस की सेनाओं ने किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? रावी के, झेलम के, सतलज के या चिनाब? यानी सिकंदर और पोरस के बीच में जो युद्ध हुआ था वो बताना था कौन सा युद्ध हुआ है और कौन सी नदी के किनारे हुआ वो बताना है, और उस युद्ध में किसकी विजय हुई ये भी बताना है। देखो इससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन आ गए हैं, तो बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Very good, option B, Jhelum नदी के किनारे तो इनका युद्ध हुआ था और सिकंदर और पोरस के बीच में युद्ध हुआ था। इन इस युद्ध को हाइडेस्पीज के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। किस के नाम से? हाइडेस्पीज। हाइडेस्पीज का युद्ध या झेलम का युद्ध। कितने क्वेश्चन आ, देखो हाइडेस्पीज का युद्ध, झेलम का युद्ध, ऐसे आ जाएगा। हाइडेस्पीज का युद्ध किसके बीच में हुआ? सिकंदर और पोरस। ऐसे आ जाएगा। झेलम का युद्ध किन दो के बीच हुआ? सिकंदर और पोरस के बीच में हुआ। ऐसे भी क्वेश्चन आ जाएगा। अच्छा कब हुआ ये पूछ ले तो हमारा सही जवाब हो जाएगा 326 ईस्वी पूर्व। और इस युद्ध में विजय किसकी हुई? तो राजा पोरस की विजय हुई। किसकी जीत हुई? राजा पोरस की विजय हुई। अच्छा ये पूछ ले झेलम नदी का पुराना नाम बताया था, वैदिक काल पढ़ाया जब और प्राग ऐतिहासिक काल पढ़ाया तब, झेलम नदी। तो हमारा सही जवाब है झेलम नदी का पुराना नाम वितस्ता नदी। क्या है पुराना नाम? वितस्ता नदी। चलो ये पहले एक क्वेश्चन बता देती हूँ। प्राग ऐतिहासिक काल से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा है कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि हमें ना जो महान स्नानागार है या महान अन्नागार है वो कहाँ से लिया गया है, इनमें कंफ्यूज होती है। तो बता देती हूँ, महान स्नानागार, जो स्नानागार है स्नाना, ये तो है मोहनजोदड़ो में, स्नानागार आएगा मोहनजोदड़ो में। मोहन, ऐसे कर लो, मोहन स्नान करता है, मोहन स्नान करता है तो याद रह जाएगा ना, मोहनजोदड़ो में तो महान स्नानागार है। और महान अन्नागार कहाँ पर मिलेगा? वो हड़प्पा में। तो महान अन्नागार हड़प्पा में, महान अन्नागार हड़प्पा में। तो ऐसे याद करना, मोहन स्नान करता है तो मोहनजोदड़ो आ जाएगा, तो अन्ना अन्नागार आ जाएगा तो हड़प्पा में मिल जाएगा। अब याद रह जाएगा ना। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में मगध के वंशों को क्रम अनुसार व्यवस्थित करें। क्रम के अनुसार था ना, पहले कौन था, फिर कौन आया, फिर कौन और फिर कौन। तो नंद है, मौर्य है, शिशुनाग है, हर्यक है। यहाँ पर प्रिंटिंग गलती हो गई, ये पर यहाँ पर टू है या थ्री है, या मतलब ये आगे पीछे तो इसको टू ही मान लेना। वन टू थ्री फोर, बताइए कौन सा आएगा? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी, यानी कि पहले आया हर्यक वंश। पहले कौन आया? हर्यक वंश। फिर शिशुनाग, यानी कि दूसरा है शिशुनाग वंश, तीसरा है नंद वंश, और फिर लास्ट में आया था मौर्य वंश। लास्ट में कौन आया था? मौर्य वंश। यानी पहले हर्यक वंश, फिर शिशुनाग वंश, मौर्य वंश और नंद वंश। आ गया समझ में? अच्छा, चलिए आगे बढ़ते हैं। चेंदी वंश का प्रसिद्ध शासक राजा खारवेल किस क्षेत्र से था? चोलमंडलम, कलिंग, कन्नौज या पुरुषपुर? कहाँ का था बताइए? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? कहाँ का था? ऑप्शन बी, कलिंग का। आगे बढ़ते हैं। किस सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया? अभी बताया था, फिर से आ गया। तो सभी को क्लियर हुआ ना ये? चंद्रगुप्त मौर्य, पोरस, घनानंद या आम्भी, अभी बताया था। तो सिकंदर के साथ किसका युद्ध हुआ था? पोरस का। किसका हुआ था? पोरस का। किस नदी के किनारे? झेलम नदी के किनारे। और किसकी जीत हुई? तो पोरस की जीत हुई। हाइडेस्पीज के युद्ध से भी इसको जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं।
उस गणतंत्र का नाम बताइए जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व आठ राज्यों का संघ था। आठ राज्यों का, गांधार, कौशल, वज्जी या अवंती। तो बताइए किसका था, कौन था वो? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी वज्जी। सॉरी, यहाँ पर भी मिसप्रिंटिंग हो गई है, तो वैसे तो वज्जी ही आएगा, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन सी आएगा और ये ऑप्शन बी है। तो कौन है? वज्जी। आगे बढ़ते हैं। किस शासक को मगध का उदय का श्रेय जाता है? बिंदुसार, अजातशत्रु, बिंबिसार या वसुदेव। तो किसको जाता है बताइए? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी बिंबिसार, यानी कि मगध का उदय बिंबिसार को जाता है। और इसके पुत्र कौन थे फिर? अजातशत्रु थे। आगे बढ़ते हैं। मौर्य वंश के बाद किस वंश ने मगध पर शासन किया था? मौर्य वंश के बाद बताना है, सातवाहन, शुंग, नंद या कंडऊ। तो किसने किया था बताइए? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? मौर्य वंश का किसने किया था? मौर्य वंश के बाद बताना है। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी शुंग वंश। पहले मैं बता देती हूँ मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे, तो सभी को पता होगा चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हराकर, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य थे और उन्होंने किसको हराकर? धनानंद, धनानंद को हराकर मौर्य समाज की स्थापना की थी। और धनानंद किसके थे? नंद वंश के, ये भी रखना। धनानंद किसके थे? अंतिम शासक नंद वंश के थे। और चंद्रगुप्त मौर्य प्रथम शासक किसके थे? मौर्य वंश के। और मगध पर, और फिर इसके बाद किसने किया? तो इसके बाद किया था शुंग वंश ने। किसने किया शासन? शुंग वंश ने शासन किया। और शुंग वंश की स्थापना कैसे हुई थी? जो मौर्य वंश का जो अंतिम, पहला तो था चंद्रगुप्त मौर्य और अंतिम था बृहद्रथ। इसको है ना, इसके सेनापति ने, सेनापति का नाम क्या था? पुष्यभूति शुंग। पुष्यभूति शुंग ने बृहद्रथ को हराकर, यानी कि बृहद्रथ की हत्या कर कर किसकी स्थापना की थी? शुंग वंश की स्थापना की थी। आगे समझ में ना, मौर्य वंश के प्रथम शासक थे चंद्रगुप्त मौर्य और अंतिम शासक कौन थे? बृहद्रथ। तो बृहद्रथ के सेनापति पुष्यभूति शुंग ने बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना की थी। और चलिए बस काफी बताऊंगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। आगे बढ़ते हैं, इसे मैं बता देती हूँ। नंद वंश की स्थापना किसने की थी?
नंद वंश की स्थापना, नंद वंश की स्थापना की थी, यानी कि आप प्रथम शासक बोल सकते हैं, तो कौन थे? महापद, महापदम नंद। नंद वंश की स्थापना किसने की थी? महापदम नंद ने। और अंतिम शासक अभी बताया था घनानंद थे, जिसको किसने हराकर? चंद्रगुप्त मौर्य ने हराकर मौर्य वंश की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं। करंट अफेयर से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको बताया भी है, हमारी क्लास भी आती है छः बजे सुबह, देख लेना आप, ठीक है। तो करंट अफेयर आपके एग्जाम से रिलेटेड, आपके एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अपने करंट अफेयर की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें। यह हमारी वेबसाइट है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा पेज मिलेगा। यहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट से रिलेटेड जितने भी कुछ, कुछ भी चाहिए वो यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ से आपको करंट अफेयर से related daily current affair, weekly, monthly, yearly या डेली क्यूज मिल जाएंगे, वीकली क्यूज मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ है? राजस्थान, असम, बिहार, गुजरात। तो कहाँ पर है बताइए? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी, बिहार में। और मुझे लगता है शायद I think 2016 में इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल भी किया गया है। कंफर्म तो पता नहीं है, लेकिन लगता है 2016 ही है। आगे बढ़ते हैं। कौन सा प्राचीन भारत का पहला साम्राज्य है जिसमें युद्ध के लिए बड़े पैमाने पर हाथियों का उपयोग किया गया था? यानी कि ऐसे भी कह सकता है, हाथियों का प्रथम बार उपयोग कब किया गया या बड़े पैमाने पर किया गया था, वो भी शुंग, चोल, मगध या कुषाण। तो किसने किया था बताइए? दोस्तों लास्ट तक बने रहो, सेशन काफी इंटरेस्टिंग और ऐसे ही डेली आपके सेशन इंटरेस्टिंग आते रहेंगे। और कमेंट करके बताते रहना कि कैसी लगी क्लास, कौन सा क्वेश्चन है, जो भी आप बताना जरूर, ठीक है। तो क्या आएगा इसका? तो हमारा सही जवाब है मगध। मगध पहला साम्राज्य था जिसमें हाथियों का बड़े पैमाने पर हुआ। और अगर ऐसे पूछे कि किसने ज्यादा किया, तो ऐसे आ जाए तो ऐसे समझना चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ज्यादा हुआ था हाथियों का प्रयोग। आगे बढ़ते हैं। भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियां महान जनपद अस्तित्व में थी? ग्यारह, तेरह, सत्रह या सोलह। तो बताइए कितनी थी, बताइए कमेंट करके। तो हमारा सही जवाब कितना होगा? सोलह है। यानी कि गौतम बुद्ध के जीवन काल में कितने? सोलह महाजनपद थे, सोलह महान जनपद थे। आगे बढ़ते हैं।
कौन सा राजशाही राज्यों में एक नहीं है जो कि छठी और सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में मौजूद है? मगध, वैशाली, अवंती या कौशल? कौन नहीं है राजशाही राज्यों में से? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी वैशाली। आगे बढ़ते हैं। सोलह महाजनपद में से किसकी राजधानी तक्षशिला थी? कौशल की, कुरु की, वज्जी की या गांधार की? तो किसकी थी? ऑप्शन डी गांधार की। आगे देखो, कौन सा बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? कौन सा बौद्ध ग्रंथ बताना है? दिग निकाय, सुत्त पिटक, अंगुत्तर निकाय या विनय पिटक? बताइए कौन करता है? हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी अंगुत्तर निकाय। आगे बढ़ते हैं। प्रारंभ में राजगृह को, राजगृह जो आधुनिक खालिस्तान के राजगीर का प्राकृत नाम है, जो मगध की राजधानी था, यानी कि राजगृह क्या थी? मगध की राजधानी थी। इसका आधुनिक में राजगीर नाम है, तो वह कौन से राज्य में पड़ता है? बंगाल, उड़ीसा, बिहार या पंजाब? बताइए तो कौन से में पड़ता है? हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी बिहार में। यानी कि क्या, कैसे पूछ रहा है कि राजगृह किसकी राजधानी थी उस समय, तो क्या जाएगा हमारा सही जवाब? राजगृह किसकी राजधानी थी? मगध की राजधानी थी। एक क्वेश्चन ही हो गया। अब राजगृह का आधुनिक नाम क्या है वर्तमान में? तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ये राजगीर। और राजगीर कहाँ पर पड़ता है ये पूछे तो बिहार में पड़ता है। आगे समझ में, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासक अपने क्षेत्र के खालिस्तान से बाघा नामक एक कर लेते थे। तो किससे लेते थे? किसानों से, चरवाहों, शिल्पकारों, शिकारियों और एकत्रितों। बताइए किससे लेते थे? तो हमारा सही जवाब है जो बाघा नामक कर है वो लेते थे किसानों से। किसानों से कौन सा कर लेते थे? बाघा नामक कर। आगे बढ़ते हैं। कौन सा महाजनपद नहीं है? कुरु, कामरूप, कौशल या अंग? कौन सा महाजनपद नहीं है बताना है। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी कामरूप नहीं है। आगे देखो, प्राचीन चंपा शहर को खालिस्तान महाजनपद की राजधानी माना जाता था। चंपा शहर को किसकी राजधानी? काशी की, मत्स्य, अंग या वज्जी? तो किसको माना जाता था?
हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी, अंग को। आगे बढ़ते हैं। सभी सरकारी एग्जाम से related exam material, quiz, previous year paper की पीडीएफ या नोट्स जो भी चाहिए वो सभी आपको हमारी वेबसाइट पर फ्री में मिल जाएंगे। ये यहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक करके हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। मौर्य वंश ने में से किस राजवंश के बाद मगध का शासन किया? मौर्य के बाद बताना है, अभी बताया भी था। नंद, शुंग, गुप्त वंश या कुषाण वंश? तो बताइए, मौर्य वंश के बाद अभी बताया था। सॉरी सॉरी क्वेश्चन गलत है। मौर्य, मैंने गलत बोल दिया। मौर्य वंश ने किस राजवंश के बाद मगध पर शासन किया था? यानी कि ये बोल रहा है कि मौर्य वंश ने किसको हराकर अपना मौर्य वंश स्थापित किया था? तो नंद राजवंश को, शुंग को, गुप्त को और कुषाण को। तो हमारा सही जवाब क्या जाएगा? ऑप्शन ए, नंद राजवंश को हराकर मौर्य वंश की स्थापना हुई थी। और मौर्य वंश के बाद पूछे तो क्या जाएगा? शुंग राजवंश। यानी कि इन्हीं तीनों में बता रही हूँ, इनसे पहले भी काफी थे। पहले नंदवंश, फिर मौर्य वंश और फिर आ जाएगा शुंग वंश। ठीक है, आगे समझ में। और इससे भी पहले पूछे तो इससे पहले पूछे तो अभी तो जो आया था पहले क्या जाएगा? हर्यक वंश। क्या आ जाएगा? हर्यक वंश। फिर आ जाएगा शिशुनाग वंश, शिशुनाग दूसरे नंबर पर। फिर आ जाएगा ये, ये एक मिनट रुको, हम्म, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, थर्ड आ जाएगा नंदवंश, फिर आ जाएगा मौर्य वंश और इसके आगे आ जाएगा शुंग वंश। काफ़ी हैं, इससे भी ऊपर है, लेकिन जो अभी थोड़े जो इम्पोर्टेंट है वो बता रही हूँ। पहले हर्यक वंश, फिर इसके बाद शिशुनाग वंश, मौर्य वंश, नहीं सॉरी नंद वंश, मौर्य वंश और शुंग वंश। आ गया समझ में। हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार थे, बताया था। फिर बिंबिसार को उसके बेटे अजातशत्रु ने मार दिया और अजातशत्रु को उसके बेटे उदयन ने मार दिया था। हो गया। फिर बिंबिसार के बाद आया शिशुनाग वंश। तो शिशुनाग वंश का जो या इसकी स्थापना किसने की या प्रथम शासक तो शिशुनाग ही था। और इसका अंतिम शासक पूछे तो महानंदिन। अंतिम शासक कौन थे? महानंदिन। आगे समझ में। और फिर इसके बाद कौन सा आया? नंदवंश। नंदवंश का आपको बताया ही था। तो नंदवंश के कौन थे? महापदम, सॉरी महापदनंद, पद्मनंद। और लास्ट के कौन थे? घनानंद। फिर घनानंद को हराकर मौर्य वंश में आए। मौर्य वंश में चंद्रगुप्त मौर्य प्रथम शासक थे। अंतिम शासक थे बृहद्रथ। अंतिम शासक कौन थे? बृहद्रथ थे।
अंतिम शासक कौन थे? मौर्य वंश के बृहद्रथ थे। फिर बृहद्रथ को हराकर, बृहद्रथ को किसने हराया था? इसके ही सेनापति ने। बृहद्रथ को इसके ही सेनापति ने हराकर पुष्यभूति शुंग ने हराकर शुंग वंश की स्थापना की। आगे बढ़ते हैं। बिंबिसार किस वंश के राजा थे? अभी बताया था, कोई भी गलत नहीं करेगा, अभी पूरी कहानी बताई है। हर्यक, मौर्य, शुंग या नंद? तो बिंबिसार किस राजवंश के थे? वेरी गुड, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए हर्यक वंश के। हर्यक वंश के थे बिंबिसार। और अंतिम पूछे तो, अंतिम पूछे तो नाग दशक, यानी कि ये मैंने एक दो ही बताया कि बिंबिसार को इसके पुत्र अजातशत्रु ने मारा, फिर अजातशत्रु को उसके पुत्र उदयन ने मारा, और I think शायद उसको भी मारा गया था। तो यानी कि अपने ही पिता की हत्या कर कर राज सिंहासन पर बैठे हुए थे। हर्यक वंश में ज्यादातर ऐसा ही है। आगे बढ़ते हैं। राजा अजातशत्रु किस वंश के शासक थे? अभी बताया था फिर से, मौर्य, शिशुनाग, हर्यक या नंद? तो क्या आएगा इसका भी? ऑप्शन सी हर्यक वंश के थे। आगे बढ़ते हैं। हर्यक वंश से पहले मगध के, हर्यक वंश से मगध के पहले शासक कौन हुए? यानी कि हर्यक वंश की स्थापना किसने की या हर्यक वंश के प्रथम शासक कौन थे? कैसे भी आ सकता है। बिंबिसार, अशोक, प्रसेनजित या अजातशत्रु। देखो एक ही क्वेश्चन को कितने घुमा के पूछा है, तो क्या आएगा? ऑप्शन ए बिंबिसार। आगे बढ़ते हैं। कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? अभी बताया है, गलत मत करना। घनानंद, पांडुका, गोवी, शाणाकर्ण या कैवर्त। बताइए कौन है नंद वंश का अंतिम शासक? ऑप्शन ए घनानंद। आगे बढ़ते हैं। हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था? देखो एक ही क्वेश्चन को कितनी बार रिपीट करके पूछा है। अनिरुद्ध, उदयन, बिंबिसार या नागा दशक। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? अजातशत्रु बिंबिसार के पुत्र थे। और उदयन किसके थे? अजातशत्रु के थे। आगे बढ़ते हैं। प्रसिद्ध चिकित्सक जीवक, जो जीवक था, चिकित्सक था, की नियुक्ति किसके राज दरबार में की गई थी? कृष्णदेव राय, बिंबिसार, अशोक या समुद्रगुप्त? तो किसकी नियुक्ति हुई थी, किसके राज दरबार में? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, बिंबिसार के, सॉरी बिंबिसार के राज दरबार में जीवक की नियुक्ति हुई थी। और शायद ये कौन थे? जो बौद्ध धर्म थे, बुद्ध इनके सेवक थे।
आगे बढ़ते हैं। ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्रमीज या जैंड्रमीज कहा गया? अजातशत्रु को, कालाशोक को, महापद्मनंद को या घनानंद को? किसको कहा गया अग्रमीज या जेंड्रमीज? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी, घनानंद या धनानंद को कहा गया। नंद राजवंश का संस्थापक कौन था? अभी बताया था, धनानंद, महेंद्र, महापद्मनंद या गजानंद। तो नंद वंश के प्रथम शासक या संस्थापक कौन थे? ऑप्शन सी महापद्मनंद थे और अंतिम थे घनानंद। तो ऑप्शन सी आएगा अब तो। आगे बढ़ते हैं। किस राजवंश ने मगध साम्राज्य पर शासन नहीं किया था? नहीं किया था बताना है। नंद, हर्यक, गुप्त या शिशुनाग। तो किसने नहीं किया था? देखो सभी को पता चल रहा होगा, अभी किसका नाम नहीं आया है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी, गुप्त ने नहीं किया, नंद ने किया, हर्यक ने किया और शिशुनाग ने किया। आगे बढ़ते हैं। अजातशत्रु किसका बेटा था? अभी बताए, फिर से आ गया, ब्रह्मदत्त, बिंदुसार, बिंबिसार या चेतक। तो हमारा सही जवाब है बिंदुसार और बिंबिसार में कंफ्यूज मत होना। तो अजातशत्रु किसका था? ऑप्शन सी बिंबिसार का था, ना कि बिंदुसार का। इसमें काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये दोनों एक ही है, तो एक नहीं है, बिंदुसार अलग है और बिंबिसार अलग है। बिंदुसार के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं। कौन से शासक मगध साम्राज्य से संबंधित नहीं है? बिंबिसार, अजातशत्रु, राजा धीराज या महापद्मनंद। तो कौन नहीं है बताइए? मगध साम्राज्य से संबंधित बिंबिसार भी है भाई, अजातशत्रु भी है, राजा धीराज का अभी तक नाम नहीं आया और महापद्मनंद का अभी तक आ गया, तो सीधा पता चल रहा है। तो कौन नहीं है? ऑप्शन सी राजा धीराज नहीं है, और ये तो अभी तक आ चुके। आगे बढ़ते हैं। मगध एक शक्तिशाली महाजनपद होते हुए भी वैशाली बिहार में अपनी राजधानी वज्जी सहित प्रशासन के एक अन्य स्वरूप के अधीन था जो खालिस्तान कहलाता था। लोकतंत्र, गण या संघ, पंचायती या समाजवाद। बताइए तो क्या कहलाता था? ऑप्शन बी गण या संघ। आगे बढ़ते हैं। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की राजधानी को खालिस्तान स्थानांतरित कर दिया गया था। तो कहाँ पर? मथुरा, पाटलिपुत्र, वाराणसी या पानीपत। तो कहाँ पर कर दिया गया था बताइए?
हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी पाटलिपुत्र। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताना। आपकी फर्स्ट वीडियो पर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है, अब और भी वीडियो को इतना ही अच्छा रिस्पॉन्स देना, हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते रहेंगे। अब आपकी डेली नौ बजे ऐसे ही सब्जेक्ट से रिलेटेड एमसीक्यू हम आपको करवाते रहेंगे और कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। Thank you everyone, bye bye, take care.